तो आज हम लोग बात करने वाले हैं जो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में सेकंड टी ट्वेंटी का मैच होने वाला है उसके बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट का। तो पिच रिपोर्ट क्या रहेगा? पिच रिपोर्ट ये मैच होने वाला है अरुण जेटली स्टेडियम न्यू दिल्ली में होने वाला है। और यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहेगा, आप देखे होंगे कि पिछला जो आईपीएल का मैच चल रहा था उसमें कोई भी ऐसा मैच नहीं था जिसमें 200 से कम रन बना हो, चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग की हो, कोई भी टीम पहले बॉलिंग की हो, 200 से ज़्यादा ही रन बना है हर मैच में। आईपीएल के जितने भी मैच अरुण जेटली स्टेडियम में हुआ है सब में 200 से ज़्यादा रन बना है, आप चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं इंडिया का PLAYER वाइज ANALYSIS करते हैं। और सबसे पहले आता है अभिषेक शर्मा, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड PLAYER है। यहाँ का पिच क्या है, फ्लैट है और हार्ड है, तो हार्ड पिच और फ्लैट रहता है, वहाँ पे बैटिंग करना काफ़ी आसान होता है। और जो भी क्वालिटी बैटर रहेगा वो मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा रन बना के जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाने की कोशिश करेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं इंडिया का। तो अभिषेक शर्मा काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड PLAYER है, कम बॉल में ज़्यादा रन मारने के लिए जाना जाता है। फर्स्ट बैटिंग आता है तो मस्ट पिक रहेगा, सेकंड बैटिंग में भी इसको ट्राई किया जा सकता है। बात करते हैं संजू सैमसन का, काफ़ी बेहतरीन बैट्समैन है, लेकिन हालिया फॉर्म इसका कुछ खास चल नहीं रहा है। लेकिन हाँ, जैसा ये पिच है और पिच का जैसा बिहेव है, यहाँ पे क्या है, फ्लैट है और हार्ड पिच है, तो जो भी बॉलिंग करेगा उसका पीटने का चांस ज़्यादा रहेगा। और जो भी बैट्समैन रहेगा संजू सैमसन ऐसे पिच पे ज़रूर अच्छा खासा रन बनाएगा। ज़रूर आप अपनी टीम में इसको पिक कीजिए। सबसे पहले उसके बाद से बात करते हैं सूर्य कुमार यादव का। सूर्य कुमार यादव एक ऐसा PLAYER है, इसको कहीं भी भेज दो, किसी भी पिच पे भेज दो, ये most of the time run बनाता है। हाँ, गलती से कभी इसका किस्मत ख़राब है, कभी आउट हो गया, वो बात अलग है, लेकिन ये टिक गया, थोड़ा सा भी टिक गया तो कम बॉल में बहुत ज़्यादा रन बनाता है। मस्ट पिक रहेगा, ज़रूर आप अपनी टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं के नीतीश रेड्डी का। के नीतीश रेड्डी भी बढ़िया PLAYER है और फर्स्ट बैटिंग आता है अगर इंडिया का, तो इसका अगर बैटिंग आ जाता है, क्योंकि चौथे नंबर पर बैटिंग करने आएगा, तो अगर बैटिंग आ जाता है तो ये अच्छा खासा रन भी बना देगा। लेकिन हाँ, बॉलिंग मिलने का इसका चांस थोड़ा सा कम है। तो अगर आप अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन और सूर्य कुमार यादव को अपनी टीम में रखते हो तो नीतीश रेड्डी को रखने की कोई ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, क्योंकि अगर ये दोनों रन बना दिए तो इंडिया के पास बॉलर ऑलरेडी है और इनका हो सकता है कि के नीतीश रेड्डी को ओवर उतना ना दिया जाए, तो ये थोड़ा सा चाहे तो इसको छोड़ा भी जा सकता है। बात करते हैं हार्दिक पांड्या का, काफ़ी बेहतरीन टैलेंटेड ऑलराउंडर है, हर बार विकेट लेता है, हर बार रन बनाने की कोशिश करता है। काफ़ी बेहतरीन बैट्समैन, बॉलर, काफ़ी बेस्ट ऑलराउंडर है। ज़रूर आप अपनी टीम में ट्राई कीजिए इसको। बात करते हैं रियान पराग का। रियान पराग अच्छा PLAYER है, क्लासिकल शॉट खेलने के लिए जाना जाता है, लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम ये है कि इसको मौका मिल ही नहीं रहा है। तो जब मौका ही नहीं मिल रहा है तो ये क्या कर लेगा, तो इसलिए इसको छोड़ सकते हो। बात करते हैं रिंकू सिंह का। काफ़ी बेहतरीन हीटर है, कम बॉल में ज़्यादा रन बनाने के लिए जाना जाता है, काफ़ी क्लासिकल शॉट खेलता है, अच्छा शॉट लगाता है, कम बॉल में ज़्यादा रन बनाता है। लेकिन प्रॉब्लम इसके साथ ये है कि इसका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, सात नंबर पे आएगा, छः नंबर पे आएगा, तो इसका बैटिंग ही नहीं आएगा, तो इसको रखने का कोई मतलब नहीं है, रखना इसको बेकार हो जाएगा और आपकी टीम को ख़राब भी कर सकता है। तो इसको चाहो तो आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं वाशिंगटन सुंदर का, तो ये काफ़ी बेहतरीन स्पिनर है, most of the time wicket लेने की कोशिश करता है। हाँ, लेकिन इसको चाहें तो हम लोग ट्राई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसको हो सकता है कि ओवर मिले और इसका ओवर थोड़ा सा कम कटे। नीतीश रेड्डी का ओवर कर सकता है, लेकिन वाशिंगटन सुंदर को हो सकता है कि अच्छा खासा ओवर करने को मिले, जिसके कारण ये विकेट ले ले और आपको अच्छा खासा पॉइंट दे दे। तो इसको आप ज़रूर आप अपनी टीम में ट्राई कीजिए, ज़रूर ट्राई कीजिए। बात करते हैं वरुण चक्रवर्ती का। क्या बॉलिंग करा रहा है बंदा यार, विकेट पे विकेट लिए जा रहा है, विकेट पे विकेट लिए जा रहा है। अभी तो फॉर्म में आ गया है और इसका बॉल टर्न भी करता है, नहीं भी करेगा तो भी एक आध विकेट ले लेता है, हर मैच में विकेट ले लेता है। ज़रूर इसको अपने टीम में रखिए। बात करते हैं अर्शदीप सिंह का, कहना ही कुछ नहीं है, काफ़ी बेहतरीन बॉलर है, यॉर्कर के लिए जाना जाता है और स्लोअर कटर तो नहीं, वेरिएशन मिलेगा तो शुरुआत में ही विकेट निकाल सकता है और मस्त पिक रहेगा। इसको ज़रूर यॉर्कर डालता है, लास्ट के ओवर जो चलता है उसमें ज़्यादातर यॉर्कर डाल के विकेट भी ले लेता है, तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिए, मस्त पिक रहेगा ये। बात करते हैं मयंक यादव का। ये बंदा 150, 151 के स्पीड में ही बॉल डालता है, बहुत बेहतरीन बॉलर है, इसको ज़रूर आप अपने टीम में ट्राई कीजिए। अब बात करते हैं यहाँ से बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश के PLAYER के बारे में बात करते हैं तो कैसा रहेगा बांग्लादेश का PLAYER के बारे में बात करते हैं तो बांग्लादेश में सबसे पहले आते हैं लिटन भैया। लिटन भैया के साथ प्रॉब्लम क्या है कि ये अभी इंडिया में आए हैं और कहीं भी खेलने जा रहे हैं, दबाव में अपना विकेट दे के आ रहे हैं। इनके ऊपर इन्हें दबाव को झेल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि जो बैटिंग पिच रहता है वहाँ पे अच्छा करता है ये, लेकिन दबाव के कारण ये अपना विकेट दे दे रहा है, हर बार विकेट दे दे रहा है। तो इसको चाहो तो आप छोड़ सकते हो। बात करते हैं एमपी हुसैन इमोन का, तो इसको भी चाहो तो छोड़ सकते हो, इतना कुछ खास एक्सपीरियंस इसके पास है नहीं। उसके बाद से हुसैन संतो की बात करें तो ये PLAYER ठीक है, क्योंकि यहाँ से बांग्लादेश की तरफ से ये थोड़ा सा रुक के खेलने की कोशिश कर रहा है और थोड़ा बहुत रन बना रहा है, तीस पैंतीस रन बना रहा है, कोशिश कर रहा है कि अपनी टीम को थोड़ा बहुत रन बना के दूँ, तो इसको चाहो तो ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट बैटिंग में ट्राई किया जा सकता है, सेकंड में चाहे तो इसको भी छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं तौहीद हृदय का, तो काफ़ी बेहतरीन बैट्समैन है, क्लासिकल शॉट खेलने के लिए ज़्यादा जाता है। फ्लैट पिच पे जहाँ पे हार्ड रहता है, फ्लैट पिच रहता है, बैटिंग के अकॉर्डिंग पिच रहता है, वहाँ पे रन तो बनाता है, लेकिन ये भी पिछला मैच में थोड़ा स्पिनर को समझ नहीं पाया और अपना विकेट फेंक के चला गया। लेकिन हाँ, इस मैच में अच्छा खासा कर सकता है, ज़रूर आप अपने टीम में इसको रखिए। बात करते हैं मोहम्मदुल्लाह का। मोहम्मदुल्लाह का क्या है, इसके साथ एक प्रॉब्लम है, ये थोड़ा बूढ़ा हो गया है, इसका एज ज़्यादा हो गया है और ज़्यादा एज होने के कारण हो सकता है कि इसका लास्ट ही मैच है, ये खेलेगा, इसके बाद ये मैच खेलना भी नहीं, खेलेगा भी नहीं, छोड़ देगा मैच खेलना, शायद संन्यास ले लेगा। तो बुढ़ा हो गया है और उतना कुछ कर भी नहीं पा रहा है, तो इसको चाहो तो आप आसानी से छोड़ सकते हो, उतना कुछ खास नहीं रहेगा। बात करते हैं जकीर अली का, PLAYER अच्छा है और अभी जो पिछला बांग्लादेश प्रीमियर लीग का मैच चल रहा था उसमें जकीर अली ठीक ठाक रन बना रहा था, कम बॉल में ज़्यादा रन बना रहा था। लेकिन हाँ, इसके साथ यही प्रॉब्लम है कि ये अपना विकेट यहाँ पे फेंक दे रहा है इंडिया के मैचों में, इंटरनेशनल मैच में दबाव को झेल नहीं पा रहा है, तो इसको चाहे तो हम लोग छोड़ सकते हैं। बात करते हैं मेहदी हसन मिराज का, तो मेहदी हसन मिराज ठीक ठाक PLAYER रहेगा, लेकिन कब रहेगा, जब ये तीन से चार नंबर पे मेंशन रहेगा तब रहेगा, क्योंकि ये बॉलिंग से यहाँ पे जो पीछे अरुण जेटली स्टेडियम, यहाँ पे स्पिनर को ज़्यादा मदद मिलेगा नहीं और ये बॉलिंग भी कराएंगे तो विकेट ले नहीं पाएंगे, पिटा जाएंगे और बैटिंग काफ़ी अगर नीचे रहता है इनका, अगर बैटिंग नहीं आया तो भी प्रॉब्लम हो जाएगा। तो फर्स्ट बैटिंग में इनको अगर तीन चार नंबर पे है तो लिया जा सकता है, नहीं तो छः नंबर तक भी फर्स्ट बैटिंग में है तो इसको लिया जा सकता है। सेकंड बैटिंग में इसको छोड़ भी सकते हो, उतना कुछ खास रहेगा नहीं। तो अब बात करते हैं रिशाद हुसैन का। तो रिशाद हुसैन के साथ एडवांटेज ये है कि एक तो ये बॉलिंग भी करा देता है, अगर बैटिंग आ गया तो ये थोड़ा बहुत रन भी बनाता है, ये इसके साथ एडवांटेज रहता है। बात करते हैं शरफुल इस्लाम का, तो शरफुल इस्लाम के प्रॉब्लम ये है कि ये जहाँ पे बैटिंग पिच रहता है वहाँ पे most of the time wicket लेता नहीं, और इंडिया स्ट्रॉन्ग टीम है तो इसका विकेट लेने के पहले इसको थोड़ा बहुत खुद से सोचता होगा कैसे लूँ विकेट, ले पाऊँगा कि नहीं ले पाऊँगा, ये खुद कंफ्यूज रहता होगा, और वो भी बैटिंग पिच में, तो इसको चाहे तो आप छोड़ सकते हैं। मुस्तफ़िजुर रहमान को फर्स्ट बैटिंग में चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, सॉरी फर्स्ट बॉलिंग अगर आता है बांग्लादेश का तो ट्राई किया जा सकता है, सेकंड में इसको चाहो तो छोड़ भी सकते हो सेकंड बॉलिंग में, क्योंकि सेकंड बॉलिंग में हो सकता है कि बांग्लादेश ज़्यादा रन बनाए ही ना, तो इसका डेथ तक ओवर जाए ही ना, तो इसको रखने का कोई मतलब है नहीं। तो फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई किया जा सकता है, सेकंड बॉलिंग में इसको छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं तस्किन अहमद का, इनका भी हालिया फॉर्म कुछ खास चल नहीं रहा है और बैटिंग पिच पे ऐसे भी इतना ही कुछ विकेट लेता नहीं, एक आध विकेट अगर गलती से ले लिया तो ले लिया। तो ये रहा आज का PLAYER वाइज ANALYSIS. और बात करते हैं सीबीसी का, तो सूर्य कुमार यादव काफ़ी बेहतरीन रहेगा और हार्दिक पांड्या को भी लिया जा सकता है, अर्शदीप सिंह को भी बनाया जा सकता है। तो ये रहा आज का PLAYER वाइज ANALYSIS. वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में आप कुछ भी बता सकते हो। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम का लिंक, ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पे लास्ट मोमेंट का सारा अपडेट मिलेगा। Thank you.